Hello friends, welcome back to my channel Madhulika Kashyap and I am Madhulika. कैसे हैं आप सब लोग? मेरे वीडियोस देखते हैं, उसमें कमेंट्स आप लोग करते हैं मुझे और बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करते हैं, इन्फॉर्मेशन के लिए thank you बोलते हैं और नाइस वीडियो का मैसेज भी देते हैं। उन सब के लिए बहुत ज़्यादा धन्यवाद आप लोगों का और thank you, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कनेक्ट होते हैं मुझसे और मेरे वीडियोस के देखते भी हैं और उसमें कमेंट्स करके कई बार मेरी तारीफ़ भी करते हैं और कई बार मुझसे उसमें क्वेश्चंस भी पूछते हैं। तो आज ये एक छोटा सा Q&A है मेरा, क्योंकि मैं कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनका मैं जवाब पूरी तरह से देने की कोशिश करती हूँ आप लोगों को, लेकिन उसमें लिख कर देना इतना पॉसिबल नहीं हो पाता क्योंकि कुछ चीज़ें इसमें समझानी भी होती हैं, कुछ बताना होता है। इसलिए मैंने एक छोटा सा ये Q&A किया है आप लोगों के लिए। उम्मीद है आप लोगों को पसंद भी आएगा और पसंद आए अगर तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अगर आप लोग नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब भी कर देना। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि मैं जो भी वीडियोस आप लोगों के लिए बनाती हूँ वो वीडियोस एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन तो होती ही है, लेकिन कई बार अब समाज में ऐसे कुछ मिथ्स फैल चुके हैं कुछ चीज़ों को लेकर जो कि गलत है। उन मिथ्स को हटाने के लिए और सही इन्फॉर्मेशन आप लोगों तक पहुंचाने के लिए मैं ऐसे वीडियोस बनाती हूँ ताकि आप लोगों को जानकारी जो हो वो बिल्कुल सही तरीके की और बिल्कुल सही जानकारी हो। तो इसीलिए मैं ये वीडियोस बनाती हूँ और कोशिश यही करती हूँ कि ऐसे वीडियोस बनाऊँ जो कि अभी तक बन नहीं पाए हैं या कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है छूट चुकी है उनके बारे में मैं वीडियोस बना सकूँ। जैसे कि मैंने मामरा बादाम के ऊपर जो वीडियो बनाया था उसके ऊपर कोई वीडियो था नहीं, लेकिन बहुत अच्छा होता है मामरा बादाम, इसीलिए मैंने मामरा के ऊपर वीडियो बनाया और आप लोगों ने जमकर उसमें कमेंट्स भी किए और जमकर उसमें तारीफ भी की। तो मैं चाहूँगी कि जो स्नेह है, जो प्यार है, ये हमेशा बना रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मुझसे पूछा है सूफिया, ये एक है, इन्होंने मुझसे पूछा है। मैंने अभी कल एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने ग्रीन रेड जूस के बारे में आप लोगों को बताया था, जो कि फैट को रिड्यूस करने के लिए तो होता है, साथ में इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए भी होता है। मेन जो होता है वो फैट को काफ़ी अच्छे तरीके से रिड्यूस कर देता है। तो उन्होंने मुझसे पूछा है कितना फैट रिड्यूस होगा, वेट में होगा या इंचेस में होगा, और इंचेस में होगा तो कितना होगा। देखिए, आजकल जो वीडियोस बनते हैं उसमें आपको जो टॉपिक दिए जाते हैं उसमें लिखा होता है कि इससे इंचेस लूज हो जाएगा, इससे वेट लूज हो जाएगा। लेकिन मैं आपको एक सही जानकारी देती हूँ कि जब भी आप ऐसी कोई भी क्रिया करते हैं, कुछ भी करते हैं जिससे कि आपको कहा जाता है कि इससे आपका बढ़ा हुआ मोटापा जो है वो कम हो जाएगा, वजन कम हो जाएगा, तो ये आप समझ लीजिए और ये सबको समझना चाहिए कि सबसे पहले हमारे अंदर की जो गंदगी होती है, जो हमारे इंटेस्टाइन में जमा हो चुकी है, कॉन्स्टिपेशन जो बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसी के कारण मोटापा जो है वो बढ़ता है। कई बार सबसे पहले वो निकलता है। किसी भी आप वेट रिड्यूस करने वाली चीज़ का अगर आप यूज़ करते हैं, कोई पद्धति है या कोई जूस है या कोई सब्जी, कुछ भी खाते हैं, सबसे पहले आपका इंटेस्टाइन क्लियर होता है।
और जैसे ही आपका इंटेस्टाइन क्लियर होता है उसी के साथ आपका जो है वेट रिड्यूस होना शुरू हो जाता है। ऐसी कोई चीज़ नहीं बनी है जो कि आपको पिचकाना शुरू कर दे, ऐसा कुछ नहीं होता। सबसे जो प्रोसेस होता है हमारे शरीर का, हमारी जो पूरी ह्यूमन बॉडी होती है, सिस्टम का जो प्रोसेस होता है वो ये होता है, सबसे पहले आपकी इंटेस्टाइन क्लियर होती है, आपके शरीर में जितना भी मल होता है पहले जमा हुआ, पहले वो बाहर निकलता है। तो जब वो बाहर निकलता है तो क्या होगा, आपके अंदर जो भी कुछ वेट एक्स्ट्रा है तो सबसे पहले आपका वेट रिड्यूस होता है। तो इस जूस में जो भी मैंने आपको ये जूस बताया है, इसमें सबसे पहले क्या होगा, आपकी इंटेस्टाइन क्लियर होगी। इंटेस्टाइन क्लियर होने से क्या होगा, आपका वजन कम होगा। और जब आपका वजन कम हो जाएगा और आपकी जो इंटेस्टाइन है वो पूरी क्लियर हो जाएगी, उसके बाद भी अगर आप इस जूस को जो है रेगुलर इंटेक करते रहते हैं तब आपके इंचेस में लूज होगा। तो ये हमेशा होता है और ये हर एक प्रोसेस में होता है। पहले से ही आपका कभी इंचेस लूज नहीं होता, सबसे पहले आपका इंटेस्टाइन क्लियर होता है, वेट रिड्यूस होता है, उसके बाद आपका जो है इंचेस लूज होते हैं, क्योंकि उसके बाद शरीर जो होता है क्लियर होना शुरू हो जाता है, तो वापस से अपनी शेप में आता है, उसी को बोलते हैं इंचेस लूज करना। ये आपको शायद थोड़ा समझ में आया होगा। इसमें जो इंग्रेडिएंट था आंवला, आंवला जो होता है हमारी बड़ी इंटेस्टाइन को क्लियर करने के लिए बहुत अच्छा होता है। तो सबसे पहले आंवला का मैंने आपको उसमें बताया था। फिर पार्सले, पार्सले जो होता है मैंने आपको बताया था जितना भी कार्बोहाइड्रेट, जो कि हम लोग जो मेनली खाना खाते हैं उसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा काफ़ी होती है, और कार्बोहाइड्रेट जो होता है अगर वो आपकी शरीर में उसका कार्बोहाइड्रेट का जो मेटाबॉलिज्म है वो फास्ट हो जाता है पार्सले खाने से, या पार्सले का जूस, या पार्सले को आप उबाल कर भी अगर पानी में पीते हैं तो वो उससे आपका कार्ब मेटाबॉलिज्म जो होता है वो फास्ट होता है। अगर वो फास्ट हो जाता है तो जितना भी आप रोटी चपाती जो कुछ भी आप खाते हैं तो वो ईजिली डाइजेस्ट होता है, तो वो भी आपको वेट रिड्यूस में सहायता देता है। उसके बाद आता है अदरक। अदरक फैट को रिड्यूस करने में, क्योंकि अदरक भी हमारे शरीर के अंदर मेटाबॉलिज्म को तेज करता है, यानी कि आप जो कुछ भी खाएंगे वो आपको ईजिली डाइजेस्ट होगा, तो इसलिए वो भी फैट लॉस में काम करता है। फिर आता है मेथी। मेथी जो होता है आपको पता है आपके अंदर जितना भी कोलेस्ट्रॉल होता है उसके लिए मेथी बेस्ट होती है। कोलेस्ट्रॉल यानी कि बुरा फैट, फैट ही होता है, उसको जब रिड्यूस करेंगे तो भी आपका फैट रिड्यूस होगा। मेथी जो होता है डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा होता है। कुछ लोग मेथी भिगोकर उसका पानी पीते हैं या मेथी की सब्जी खाते हैं, इस तरह का खाते हैं। लेकिन अगर आप कच्ची मेथी को अगर आप ले लेते हैं मुंह में, अब वो कड़वा नहीं होता। कच्ची मेथी को आप कहीं पर भी आपने उगा हुआ देखा, आप तोड़कर उसकी पत्ती खाकर देखिए, वो कड़वी नहीं लगेगी आपको। तो इसमें जो मैंने मेथी यूज़ की है वो मेथी को अगर आप डायरेक्ट उसका जूस की फॉर्म में अगर आप लेते हैं तो सोचिए कितना फ़ायदा आपको उस मेथी से होगा और आपका कोलेस्ट्रॉल जो है वो बिल्कुल ही एकदम डाउन होने लग जाएगा। और वीट ग्रास, वीट ग्रास को तो अमृत कहा जाता है, वरदान होता है वीट ग्रास, यानी कि जो गेहूं के ज्वारे जिसको बोलते हैं, और वो फैट को रिड्यूस करने में बहुत अच्छा होता है। तो इस चीज़ को आप प्रोसेसली समझिए कि सबसे पहले आपकी इंटेस्टाइन क्लियर होती है, उसके बाद आपका वेट रिड्यूस होता है, जब आपकी बॉडी का वेट जो होता है कम होने लगता है और आपकी इंटेस्टाइन क्लियर हो जाती है, उसके बाद आप अपनी वापस से शेप में आने लगते हैं। क्योंकि कई बार स्वेलिंग होती है, कई बार वाटर रिटेंशन होता है, ये जब चीज़ें रिड्यूस होती है ना तब भी आपका इंचेस लूज होता है। तो इस चीज़ को उम्मीद है आपको अब ये चीज़ समझ में आई होगी और आप इस वीडियो को फॉलो ज़रूर करना क्योंकि ये बहुत अच्छा वीडियो है। और सबसे अच्छी बात ये है कि जितनी भी चीज़ें मैंने इस जूस के अंदर बताई हैं ये सिर्फ विंटर्स में ही आती हैं, इसलिए विंटर्स में आप अपनी बॉडी को एक बार पूरी तरीके से क्लियर ज़रूर कीजिए। कुछ ना हो तो कम से कम 21 दिन तक आप इस जूस को ज़रूर लीजिए। अगर सबसे पहले आप आधा कप फिर एक कप, इस तरह इनिशियली आप धीरे धीरे करके स्टार्ट कीजिए, क्योंकि ग्रीन जूस जो होता है कई बार हम लोगों ने कभी पिया भी नहीं होता, तो ये समटाइम लोगों को कुछ अटपटा सा अजीब सा लगता है। इसके अंदर आप ब्लैक सॉल्ट जरूर यूज़ कीजिए, तब ये टेस्टी बहुत ज़्यादा लगता है। उसके बाद मुझसे उषा जी ने पूछा है, your information is very good, how and when to give children and quantity. ये क्वेश्चन पूछा है उन्होंने मामरा बादाम के बारे में। मामरा बादाम जो होता है, क्योंकि ये बहुत ही रिचेस्ट फॉर्म होता है, किसी भी आलमंड के अंदर जो कंटेंट्स होते हैं और जो मामरा के अंदर कंटेंट्स होते हैं, मामरा में ये रिचेस्ट फॉर्म होता है, इसमें अंदर ऑयल भी सबसे ज़्यादा होता है और जितने भी कंटेंट्स होते हैं वो सब अच्छी क्वांटिटी में होते हैं और ये ब्रेन के लिए, नर्वस सिस्टम के लिए और हमारे आईसाइट के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अगर बच्चा 11 साल से छोटा है तो आप उसको 2 बादाम सोक करके दे सकते हैं और अगर ये बच्चा बड़ा है, आप 11 साल से बड़ा है, तो आप उसको 4 बादाम तक सोक करके दे सकते हैं। और इसमें आप भी लीजिए, ये बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छी एक डोज होती है पूरे दिन भर के लिए। उसके बाद जुनैद हैं, उन्होंने पूछा है which walnut we buy with shell और विदाउट शेल। और कश्मीरी अखरोट के बारे में मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगी इसमें कि जो walnut होता है वो हमेशा कोशिश यही कीजिए कि वो अगर शेल में है तो आप उसको फोड़ कर ही खाएं। खुला हुआ जो walnut आपको मार्केट में मिलता है उसमें कुछ भी हो सकता है, लेकिन आप शेल वाला अखरोट खरीदिए। जो कश्मीरी अखरोट आता है वो तो कितना हल्का उसका शेल होता है, उसको आप फोड़ कर खाइए या फिर नॉर्मल आप कोई भी अखरोट ले सकते हैं। वैसे मैं अखरोट के ऊपर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगी कि हमारे भारत में पाए जाने वाले जितने भी अखरोट होते हैं, जितने भी किस्म के अखरोट होते हैं, उसमें बेस्ट कौन सा होता है और किस तरीके से उसको यूज़ किया जाता है, इसके बारे में मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है। दूसरा मुझसे पूछा है your information is too good, कोई भी बादाम शेल के साथ लेना चाहिए और तोड़कर खाना चाहिए, अदरवाइज उसमें से जो ऑयल होता है वो रिमूव हो जाता है। देखिए इन्होंने अपना नाम नहीं लिखा है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी आप देसी बादाम खाते हैं तो देसी बादाम को आप शेल के साथ खरीदिए, लेकिन जो मामरागिरी मार्केट में आज जो कश्मीर में रहते हैं उनको तो मामरा जो है वो शेल के साथ भी मिल जाएगा, लेकिन आप लोगों को नहीं मिलेगा। ऑनलाइन अगर आप मंगाते हैं तो भी आपको वो बादाम जो है, जो मामरा बादाम होता है वो गिरी के बिना ही मिलेगा, खोल के बिना ही मिलेगा, शेल के बिना। तो उसको आप ऐसे ही खाइए। वो एक्चुअली जो मामरा बादाम होता है उसको प्रोसेस किया नहीं जा सकता, इसीलिए उसको प्रोसेस करेगा ही नहीं कोई। तो वो बादाम ऐसे ही आएगा और उसके अंदर ऑयल भी पूरा होता है। तो अगर आप कोई जैसे आप देसी बादाम, गुरबंडी बादाम अगर आप खरीद रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए कि आप उसको शेल के साथ खरीदिए। लेकिन मामरा बादाम अगर आप लेते हैं ऑनलाइन तो या फिर डिपार्टमेंटल स्टोर से या फिर सुपरमार्केट से, तो फिर आपको वो बिना शेल के ही मिलेगा, उसको आप ऐसे ही यूज़ कीजिए और वो बिल्कुल सही होता है। इसके बाद अमित सेठी ने पूछा है कि 2 बादाम की गिरी से क्या होगा। तो देखिए मैं बताती हूँ, मामरा बादाम की ही इन्होंने बात की है। जो मामरा बादाम है, मैंने अभी आपको बताया था कि उसके अंदर सारे कंटेंट्स जो होते हैं वो बहुत रिचेस्ट फॉर्म में होते हैं। तो जिसमें सारे कंटेंट्स जो कंटेंट्स हैं वो रिचेस्ट फॉर्म में है, तो उस बादाम को आप कम क्वांटिटी में ही खाएं तो बेटर है। अब अगर उन्होंने हंसकर ये बात पूछी है तो मैं आपको एक बात छोटी सी एक उदाहरण देती हूँ। किशमिश और अंगूर, जो किशमिश होती है वो अंगूर का सूखा हुआ रूप होता है। किशमिश को तो आप 2 से 4 या 5 तक खा सकते हैं, 10 से 12 तक भी चलिए खा लीजिए। लेकिन जो अंगूर होते हैं तो आप एक पाव भी खा सकते हैं, 250 ग्राम भी खा सकते हैं, क्योंकि वो उनका जो तासीर है वो अलग अलग हो जाती है। दूसरा जायफल, जायफल को तो आप पूरा खा ही नहीं सकते एक जायफल को, उसको तो आप जरा सा सिर्फ ग्रेट करते हैं और उसको खाते हैं। तो अब आप कहेंगे कि इतने से ग्रेटेड जायफल से क्या होगा, तो ये तो आपकी समझ है ना कि हर एक चीज़ जो होती है उसकी क्वांटिटी अलग अलग होती है, अलग अलग तरीके से वो खाया जाता है। बादाम को कभी भी पुलाव की तरह नहीं खा सकते आप चम्मच भर भर के। तो 2 बादाम जो होते हैं, जो ये मामरा बादाम होते हैं ये बहुत होते हैं, इससे ज़्यादा आप नहीं खा सकते उसको। और अगर आप बड़े हैं तो 4 खा सकते हैं, बच्चे हैं 11 साल से छोटे हैं तो 2। फिर प्रिया खेर ने मुझसे पूछा है कि डॉक्टर ब्रांडी पर वीडियो बनाइए। देखिए मैंने इस पर इसलिए वीडियो नहीं बनाया क्योंकि इसमें कुछ ऐसी ज़्यादा खास इन्फॉर्मेशन थी नहीं। ये सिर्फ छोटे बच्चों के लिए होता है और जो 1 साल से कम के लिए बच्चे होते हैं, 2 साल तक भी आप दे सकते हैं इन बच्चों को। जब बच्चों को कफ एंड कोल्ड हो जाता है तो 2 बूंद गर्म पानी में आप डॉक्टर ब्रांडी डालकर दे दीजिए। ये एक इलाज होता है बच्चों का कि आपको बाजार से एंटीबायोटिक्स नहीं देने पड़ती। ठंड अगर है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है सर्दियों में या बहुत ज़्यादा ठंड बढ़ गई है, तो आप 2 बूंद डॉक्टर ब्रांडी डालकर बच्चों को दे दीजिए तो वो ठंड से बचे रहते हैं। बस इतना ही इसका रोल होता है। ये बहुत अच्छा होता है, शरीर के अंदर गर्मी बनाए रखता है। बाहर से जो ठंड का जो इफेक्ट होता है वो बच्चों की बॉडी पर नहीं पड़ता। डॉक्टर ब्रांडी का सिर्फ इतना ही रोल होता है। ये मैंने आपको इसी वीडियो में ये इन्फॉर्मेशन भी दे दी। फिर माइक ट्रॉय, इन्होंने बोला है मामरा बादाम कितने रुपीस केजी है। मामरा बादाम जो है वो 4000 रुपये किलो पर के कॉस्ट है इसकी, लेकिन ये आपको 900 का 250 ग्राम या 1000 का 250 ग्राम मिलता है। ये क्वांटिटी कम खाई जाती है इसकी, तो ये यही इसका रेट होता है। फिर मुझसे प्रिया खेर ने पूछा है भैंस का मिल्क कैसा होता है। भैंस का जो दूध होता है वो A2 milk होता है। मैंने अभी जो एक इन्फॉर्मेशन जो मैंने एक वीडियो बनाया था कि भारतीय नस्ल की जो सर्वोत्तम जो नस्ल है भारत में गायों की, देसी गाय की, उसका जो दूध है वो अमृत के समान है। उसमें मैंने 3 गाय के बारे में जिक्र किया था। सबसे पहले साहिवाल, गिर और लाल सिंधी गाय। तो इस तरह से मुझे ऐसा लगा कि मुझे क्योंकि भैंस के ऊपर भी एक वीडियो बनाना चाहिए।
भैंस, कौन सी भैंस का दूध कैसा होता है, भारत में जो मिलने वाली भैंसें हैं उनमें किस तरीके का दूध आपको मिल सकता है, तो इस तरह का मैं भैंस के ऊपर भी एक बहुत अच्छा वीडियो बनाऊंगी और वो बहुत ही यूजफुल और बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ बनाऊंगी। वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिए। भैंस का दूध जो होता है सिर्फ उसमें फैट ज़्यादा होता है। अगर आपको भैंस का दूध मिलता है सही, सिंथेटिक ना हो, भैंस का दूध सही मिलता है तो आप ज़रूर खरीदिए। अदरवाइज जो दूध होता है भैंस का वो कई बार मिलावटी होता है। पानी मिल जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन और कुछ नहीं मिला होना चाहिए उसके अंदर। भैंस का दूध A2 milk होता है, ट्रस्ट कर सकते हैं उसके ऊपर, सिर्फ उसमें फैट ज़्यादा होता है। इसीलिए जिनको कोलेस्ट्रॉल जिनका ज़्यादा बढ़ा हुआ होता है या बीपी की ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ा हुआ होता है, इस तरह की कोई प्रॉब्लम होती है, उनको भैंस का दूध पी सकते हैं अगर गाय का दूध नहीं मिलता है, लेकिन उसकी मलाई को या क्रीम को अलग करके तब आप उसको आराम से पीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद मुझसे पूछा है कश्मीरी ऑनलाइन स्टोर से खरीदना कैसा रहेगा, ये ट्रस्टी है या नहीं, इन्होंने ये पूछा है मुझसे अरुण कुमार रुहेला ने। तो मैं आपको बता देती हूँ कि जो कश्मीरी ऑनलाइन अगर आप खरीदते हैं स्टोर से तो ये बिल्कुल ट्रस्टी है। वहाँ पे ऑनलाइन अमेज़न पे भी है कश्मीरी ऑनलाइन स्टोर का जो आप बता रहे हैं, ये बिल्कुल ट्रस्टी, आप वहाँ से खरीद सकते हैं। मत खरीदिए आप सुपरमार्केट से, आप ऑनलाइन परचेज कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद मुझसे शिफात इन्होंने पूछा है पर डे कितना लेना चाहिए, 5 और 8, तो 5 तक भी आप ले सकते हैं, 4 to 5 MAMRA ALMONDS आप ले सकते हैं। फिर मुझसे पूछा है संतों का संग, ये कोई ग्रुप है शायद, इन्होंने पूछा है मुझसे कि धन्यवाद आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दी है। इन्होंने मामरा बादाम के बारे में ही बात की है और पूछा है कि स्मरण शक्ति बढ़े, ये कैसे बढ़ाएं, इसे कैसे यूज़ करें इस बादाम को। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जो मामरा बादाम होता है वो आपकी ब्रेन के लिए बहुत अच्छा होता है, तो स्मरण शक्ति के लिए ये बहुत अच्छा होता है बादाम। इस बादाम को अगर आप खाते हैं तो बहुत अच्छा है। इस बादाम के साथ आप ऐसी कौन सी चीज़ें ऐड कर सकते हैं जिससे स्मरण शक्ति के लिए बहुत अच्छा हो जाता है बादाम, तो मैं आपको बताती हूँ। एक बाजार में एक दखनी मिर्च आती है, सफ़ेद मिर्च, जैसे काली मिर्च आती है, लाल मिर्च आती है, एक दखनी मिर्च भी आती है, सफ़ेद गोल गोल छोटी छोटी मिर्च होती है, वो बहुत तेज होती है, लेकिन वो आंखों के लिए रामबाण और वरदान होती है। अगर आप इसमें दखनी मिर्च और मोटी वाली सौंफ और सही शुद्ध बूरा, बूरा चीनी का बूरा नहीं कह रही हूँ मैं, जो बूरा मार्केट में थोड़ा सफ़ेद रंग पे नहीं, वो थोड़ा सा पीले रंग पे होता है, शुद्ध बूरा होना चाहिए और शुद्ध गाय का देसी घी होना चाहिए। इसको, इन सब चीज़ों को अगर आप मामरा बादाम के मिक्सचर के साथ एक बना के रखते हैं, फिर से मैं बताती हूँ कि मामरा बादाम, उसमें अगर आप 250 ग्राम मामरा बादाम लेते हैं तो उसमें मुश्किल से आप 50 ग्राम से भी कम आप उसमें दखनी मिर्च डालिए सफ़ेद वाली पीस कर, और उसमें आप 100 ग्राम तक सौंफ डाल सकते हैं, मोटी जो अचार में डलती है वो। और उसके बाद उसके अंदर आप 250 ग्राम जितना आपने बादाम लिया है उतना ही आप बूरा डालिए। बूरा आप बढ़ा भी सकते हैं क्योंकि दखनी मिर्च बहुत तेज होती है, इसलिए बूरे के साथ जितना आप खाना चाहें उसको बना लीजिए। और उसमें शुद्ध गाय का देसी घी, इन सब चीज़ों का मिक्सचर बनाइए और उसको कांच के कंटेनर में भर के रख दीजिए।
सुबह शाम एक एक चम्मच आप इसको दूध के साथ लीजिए, गाय के दूध के साथ। स्मरण शक्ति तो छोड़िए, आपकी आईसाइट बहुत ज़्यादा इसमें तेज़ हो जाएगी और दिमाग बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगा। और ये बच्चों के लिए बहुत अच्छा होता है और जो लोग कंप्यूटर्स के ऊपर काम करते हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा होता है। फिर मुझसे प्रिया खेर जी आप मेरे से बहुत सारे क्वेश्चन पूछती हैं, thank you, क्योंकि आप मेरे वीडियो देखती हैं। तो प्रिया खेर ने पूछा है भैंस का दूध भी A1 और A2 में बटा होता है? जी नहीं, भैंस का दूध सिर्फ A2 होता है। भैंस का दूध ट्रस्टी होता है, अच्छा होता है, फैट इसके अंदर ज़्यादा होता है और कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। फिर मुझसे किसी ने पूछा था, ये बड़ा अजीब सा क्वेश्चन था कि हॉलैंड में, स्विट्ज़रलैंड में, उन्होंने कुछ मुझसे कंट्रीज़ के नाम लिए थे। उन्होंने बोला कि यहाँ पर जो भैंस का दूध होता है पहले निकाला जाता था और पिया जाता था, लेकिन बाद में उन लोगों को पता चला कि ये A1 milk है और उन्होंने सारा दूध निकाल निकाल कर समुद्र में बहाना शुरू कर दिया। और जब उन्हें पता चला कि इंडियंस जो है वो एक मिल्क पाउडर यूज़ करते हैं तो उसको उन्होंने ड्राई करके इंडिया भेजना शुरू कर दिया। मतलब कोई इन्फॉर्मेशन की भी कोई हद होती है। अरे यार, अगर उनको दूध नहीं अच्छा लगता है, वो A1 milk लगता है उनको भैंस का दूध, तो वो निकाल कर फालतू में समुद्र में क्यों फेंक रहे हैं? मतलब वो अपनी मैन पावर को क्यों खराब कर रहे हैं? मत पीजिए, मत निकालिए, समुद्र में डालने की क्या जरूरत है निकाल निकाल के। और दूसरी बात यह है कि आपने बोला कि उनको ड्राई करके बेचा जाता है, तो मैं आपको बताती हूँ कि जो ड्राई मिल्क मिलता है वो दो तरीके से मिलता है। पहला होता है जो ये नॉर्मल जैसे नेस्ले का आता है या डेयरी मिल्क का आता है, आजकल ऐसे ऐसे दूध आने लगे हैं। लेकिन ये दूध जो होता है इसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती ये कैसा होता है, A1 होता है, A2 होता है, I don't know. But कुछ दूध ऐसे भी हैं ड्राइड मिल्क जो ऑनलाइन मिलते हैं और वो बिल्कुल ट्रस्ट होते हैं। जैसे मैं आपको बताती हूँ, एज फ्रेश ऑनलाइन अमेजोन पे है ये, एज फ्रेश का ड्राई A2 milk. और ये सबसे अच्छी बात है कि ये गिर गाय का दूध होता है। गिर गाय का दूध जो होता है इंसोम्निया के लिए बहुत अच्छा होता है, जिनकी याददाश्त कमज़ोर हो जाती है उनके लिए बहुत अच्छा होता है ये दूध। और जो लोग जिन लोगों के पैरों में, जोड़ों में दर्द होता है उनके लिए ये बहुत ही अच्छा होता है दूध। और ये मिलता है 200 ग्राम मिलता है 840 रुपीज़ का पाउडर मिल्क। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सोचेंगे कि 200 ग्राम तो एकदम खत्म हो जाएगा, नहीं। जो पाउडर मिल्क होता है उसको आप एक चम्मच एक ग्लास में उसको घोल कर पियेंगे तो वो काफ़ी टाइम चलता है। लेकिन अगर आपको प्योर दूध ही चाहिए, A2 milk जो होता है मिलता है ऑनलाइन, बहुत अच्छा दूध है। और सबसे अच्छी बात है ये गिर गाय का दूध है। और सबसे अच्छी बात इसकी ये भी है कि ये ISI marked है, और जो चीज़ ISI marked होती है वो प्योर होती है और टेस्टेड होती है साइंटिफिकली। और इसकी जो स्टार रेटिंग है वो भी 5 है, मैंने खुद देखा है, मुझे मालूम है। तो ये दूध बहुत अच्छा है, आप इसको देख सकते हैं मार्केट में, सॉरी ऑनलाइन आप इसको देख सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को जो क्वेश्चंस आप लोगों ने मुझसे किए थे वो आपको उनके आंसर्स मिल गए होंगे और समझ में भी आए होंगे। इस चीज़ को लॉजिकली लेकर चलिए। और दूसरी बात, मैं एक बात और बोलना चाहूँगी कि जिन लोगों ने भी मुझसे इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है मैम आपकी, और बहुत अच्छे आप इन्फॉर्मेशन देती हैं। और इस तरह की जो कमेंट्स किए हैं उन सब के लिए हाथ जोड़कर धन्यवाद। यही स्नेह आप लोग मुझसे बनाए रखिए और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगर आप लोग नए हैं मेरे चैनल के लिए, और शेयर कीजिए लोगों के साथ। अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं हर समय देती रहती हूँ। फिर मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।